Hello everyone, welcome back to the next part of this chapter. अभी तक हमने दो पार्ट देख लिए, जिसमें हमने इसका इंट्रोडक्शन पोर्शन देखा था और इसके शेड्यूल वाले पार्ट को हमने अच्छे तरीके से क्लियर किया था। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे इसके चैप्टर सेकंड की, जिसमें मेनली इनके एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ के बारे में बात करेंगे। और सबसे बिल्कुल ऐसी चीज़ें हैं, ये ऐसा टॉपिक है जहाँ पर ना आपको बिल्कुल, अ, सावधान होकर सारी चीज़ें समझनी, क्योंकि अगर एक मिस्टेक करते हैं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। तो समझते हैं अच्छे तरीके से कौन-कौन सी बॉडीज़ किस कैटेगरी में आ रही हैं, क्या यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ को कैसे डिवाइड किया गया है। यहाँ पर देखिए चैप्टर टू, ठीक है, चैप्टर टू के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। अब डीएनसी एक्ट की जब बात करते हैं तो इनके जो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज़ हैं, इनके जो बॉडीज़ जिसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें काम हो रही हैं, इन्हें तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। मतलब तीन अलग-अलग सेक्शन, तीन अलग-अलग डिपार्टमेंट है जो यहाँ पर काम करती हैं और सुचारू रूप से सारी चीज़ें यहाँ पर चल पाती हैं सिर्फ इन्हीं तीन बॉडीज़ के कारण। समझते हैं, पहला बॉडी एडवाइजरी बॉडी, दूसरा एनालिटिकल बॉडी और तीसरा एग्जीक्यूटिव बॉडी। नाम से मैं आपको क्लियर करता हूं, बहुत इजी लैंग्वेज में बहुत अच्छे तरीके से समझाता हूं। एडवाइजरी बॉडी, इसका काम क्या है? इसका काम है सुझाव देना, इसका काम है एडवाइस देना, इसका काम है किसी को कंसल्ट करना। मतलब अगर कहीं पर कुछ मीटिंग चल रहा है या अगर कोई नया डिसीजन लेना है तो वहाँ पर ये क्या करते हैं, इनके अंदर जितनी भी बॉडीज रहती हैं वो एक प्रॉपर उन्हें एक गाइडलाइंस प्रोवाइड करती हैं, उन्हें प्रॉपर एडवाइस देती हैं कि आपको नहीं ये करना है, आपको ऐसा करना है, इन चीज़ों को अपन इम्प्लीमेंट कर सकते हैं या ये नई सारी चीज़ें हैं, इस स्ट्रेटजी से चलते हैं, एक नया पैटर्न, एक नया फॉर्मेट, ये सारी चीज़ें एक प्रॉपर गाइडलाइन देना, एक सुझाव देने का काम रहता है किनका, एडवाइजरी बॉडी का। अगला बात करते हैं एनालिटिकल बॉडीज। एनालिटिकल का मतलब क्या समझ रहे हैं? एनालिस्ट करना, एनालाइज करना। मतलब यहाँ पर क्या होगा, देखिए अब डीएनसी एक्ट के अंतर्गत क्या होना है, जो भी मार्केट में ड्रग्स चल रहे हैं, जो जिन ड्रग्स को प्रिपेयर किया जा रहा है वो प्रॉपर स्टैंडर्ड वे में हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, वो चेक करना। तो क्या होता है, हर एक जगह जहाँ पर मानकर चलो जैसे किसी इंडस्ट्री में अगर ड्रग बन रहे हैं तो उस इंडस्ट्री में गलती थोड़ी हो रही है, कोई गलत मेथड से थोड़ी बनाया जा रहा है या मिलावट थोड़ी किया जा रहा है, तो ऐसे इसे चेक करने के लिए वहाँ पर पहुँचते हैं एग्जीक्यूटिव मेंबर्स, ठीक है, जिनका काम एग्जीक्यूशन का है। मेनली यहाँ पर ड्रग इंस्पेक्टर आते हैं, गवर्नमेंट एनालिस्ट आते हैं, वो वहाँ पहुँचते हैं, वहाँ जाकर वो सैंपल लेते हैं कि जाकर चेक, हमें चेक करना है, सैंपल लेते हैं। सबसे पहले वहाँ पर जाकर वो ड्रग इंस्पेक्टर क्या करेगा, वहाँ से सैंपल लेगा और सैंपल लेने के बाद उसे एनालिटिकल बॉडीज़ की ओर भेजेगा कि भैया आप इसे एनालाइज करो, एनालाइज करके बताओ कि यहाँ पर कमी क्या है, जो भी रिजल्ट आ रहा है उसके बाद पता चलेगा कि हाँ अगर जो मिलावट का है वो चार्जेस मतलब उसका रेंज ज़्यादा थोड़ी है, प्रॉपर वो सेफ है या नहीं है। तो ये जो चेक करने का काम है, उन सैंपल्स को चेक करने का काम किसका रहेगा, एनालिटिकल बॉडीज का, ठीक है, एनालाइज करने का काम रहेगा। जब इसका एग्जांपल देखेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अगला बात करते हैं एग्जीक्यूटिव बॉडीज, जो अभी मैंने आपको बताया, जो पर्सन ग्राउंड लेवल पर जाकर जो फील्ड वर्क करके जो उस एरिया में पहुंच रहा है, क्योंकि लेबोरेटरी वाले ये कहाँ बैठे हैं, तो अपने लैब में बैठे हैं, ठीक है। ये एडवाइजरी बॉडी कहाँ बैठी है, ये अपने एरिया में अपने हेडक्वार्टर में बैठी है। काम कौन कर रहा है, ग्राउंड लेवल पर काम कौन कर रहा है, तो ड्रग इंस्पेक्टर कर रहे हैं। ग्राउंड लेवल पर काम कौन कर रहा है, कंट्रोलिंग अथॉरिटीज कर रही हैं। जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी है जो प्रॉपर इंस्पेक्ट करेगी, इंस्पेक्ट करने के बाद अप्रूवल करेगी कि हाँ चला चलिए अब आप लाइसेंस ले सकते हैं, ठीक है। कस्टम कलेक्टर्स, इनकी बात करते हैं, ये ग्राउंड लेवल पर काम करते हैं। जैसे आपने देखा हो, अगर जैसे ज़मीन का कभी आपको नपवाना रहता है, कभी मेजरमेंट रहता है, तो वहाँ पर जो पटवारी आता है वो पर्टिकुलर पहले आएगा, चेक करेगा, सारी चीज़ें क्रॉस वेरीफाई करेगा, उसके बाद आपको अप्रूवल देगा। तो सेम वैसे कंट्रोलिंग अथॉरिटी की बात करें, लाइसेंसिंग अथॉरिटी की बात करें, अगर आपने ड्रग लाइसेंस के लिए अप्लाई किया है तो पहले ड्रग इंस्पेक्टर आपके शॉप में आएंगे, देखेंगे सारी चीज़ें, उन्हें सब कुछ सही लगेगा, एरिया उन्हें प्रॉपर सही लगेगा, तब जाकर आपको अप्रूवल दिया जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपके लिए एग्जीक्यूटिव बॉडीज, इनका काम है एग्जीक्यूट करने का। एडवाइजरी बॉडी में कौन कौन से आ रहे हैं, सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरीज, ठीक है, सीडीएल जिसे नाम से जानते हैं, drug control laboratories in state, मतलब यहाँ पर स्टेट वाले लेबोरेटरीज आ रहे हैं, और गवर्नमेंट एनालिस्ट, गवर्नमेंट एनालिस्ट काम क्या है इनका, एनालिसिस करने का, कहाँ बैठे हैं, प्रैक्टिकल लैब में बैठे हैं। ये हो जाएंगे आपके एनालिटिकल बॉडीज के अंदर। अच्छा, एडवाइजरी की बात करें, एडवाइजरी देखना नाम से आपको समझ में आ जाएगा, drug technical advisory board, DTAB के नाम से जानते हैं, नाम से क्लियर है, ड्रग टेक्निकल, ठीक है, ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी, एडवाइस देने का काम है तो एडवाइजरी बोर्ड हो जाएगा। Drug consultative committee, consultative committee consultancy का काम कर रहा है, ठीक है। ये चीज़ें आपको क्लियर करनी है। बॉडीज आपको क्लियर हो गई, परेशान नहीं हो गए, यहाँ पर इजी हो जाएगा बिल्कुल। यहाँ एक एक करके हमें सारी चीज़ें यहाँ पर देखनी है, लेकिन उतना ज़्यादा अपन डिटेल में नहीं जाएंगे कि आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल समझने की ज़रूरत है। यहाँ पर डीटीएबी की बात करें तो सिंपली समझना, डीटीएबी किसके द्वारा चल रहा है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चल रहा है, और हर तीन साल बाद यहाँ पर इलेक्शन होता है, यहाँ पर चीज़ें बदलती हुई जाती हैं। इनका फंक्शन क्या है, देखो फंक्शन वही सारे आप अपने लैंग्वेज में लिख लोगे। यहाँ पर आपको मैं जरूरी नहीं कि सारी चीज़ें आपको मैं यहाँ पर लिख कर बताऊँ, आप तुरंत समझ जाओगे फंक्शन क्या है। यहीं पर मैंने आपको बता दिया इनका फंक्शन क्या है, एडवाइस देने का, कैसे करना है, क्या प्रॉब्लम आ रही है, उनका सॉल्यूशन क्या होगा, पर्टिकुलर उन्हें एडवर्टाइज, उन्हें एडवाइस देने का काम रहता है डीटीएबी का, ठीक है। यहाँ पर इनके मेंबर की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट तो यही है कि कितने मेंबर्स होते हैं डीटीएबी में, ये आपको समझना है, सबसे ज़रूरी वाली बात है। तो देखिए यहाँ पर कुल मिलाकर अठारह मेंबर आपको देखने को मिलेंगे, आठ मेंबर हैं एक्स ऑफिसों से, Pharmacy council of India में कितने मेंबर्स थे मुझे कमेंट करके बताना। एक्स ऑफिसों में फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में कितने मेंबर्स थे ये मुझे कमेंट करके बताना। यहाँ पर आठ मेंबर्स बताए गए हैं, पाँच मेंबर हैं नॉमिनेटेड से और पाँच मेंबर हैं इलेक्टेड से, ठीक है, ध्यान रखना। कुल मिलाकर अठारह मेंबर हो गए। यहाँ पर एक्स ऑफिसर जो आठ बताया गया है, इनमें से आठों का नाम आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, कौन-कौन से आठ मेंबर्स हैं, किस किस एरिया से बिलोंग कर रहे हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नॉमिनेटेड में पाँच है तो इनमें से क्या बताया गया है, दो पर्सन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाएँगे, एक पर्सन जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से रहेगा और दो गवर्नमेंट एनालिस्ट जो सेंट्रल गवर्नमेंट की बॉडी इन्हें अपॉइंट करेगी। इलेक्टेड मेंबर की बात कर रहे हैं, बाय इलेक्शन से जिन्हें चूज किया जा रहा है, तो इसमें बोला गया है कि एक परसेंट टीचर होना चाहिए, एक टीचर होना चाहिए पीसीआई से, एक टीचर होना चाहिए एमसीआई से, ठीक है, एक फार्माकोलॉजिस्ट होना चाहिए, एक पर्सन सेंट्रल मेडिकल काउंसिल से सिलेक्टेड होना चाहिए और एक पर्सन यहाँ पर इंडियन फार्मास्यूटिकल एसोसिएशन आईपीए से होने चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें देखिए, इसका स्क्रीनशॉट लेकर रखना, जितने भी यहाँ पर मेंबर्स हैं इनका स्क्रीनशॉट लेकर रखना इंपॉर्टेंट यही है आप सभी के लिए। चलिए अगला देखते हैं, यहाँ पर ड्रग कंसल्टेटिव कमेटी, ठीक है, ड्रग कंसल्टेटिव कमेटी डीटीएबी इसकी बात करते हैं तो, और कॉन्स्टिट्यूशन की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं क्या कुछ यहाँ पर देखने को, ड्रग कंसल्टेटिव कमेटी, ठीक है, यहाँ पर भी इसका कॉन्स्टिट्यूशन की अगर हम बात करते हैं तो दो पर्सन होना चाहिए नॉमिनेशन के द्वारा स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट से और एक पर्सन हर एक स्टेट गवर्नमेंट से होना चाहिए, ठीक है, स्टेट से एक पर्सन होना चाहिए और दो पर्सन यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा होना चाहिए। इनका काम क्या है, इनका भी काम वही एडवाइस देने का, कंसल्ट करने का, ठीक है, वही सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी सीडीएल, इसका काम क्या रहता है बताना। सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी, इनका काम रहेगा जो भी वहाँ पर इनके पास सैंपल्स आए हैं उन सैंपल को एनालाइज करना, to test the sample of the drug, ठीक है। और इन्हें ड्रग पहुंचाता कौन है, इन्हें सैंपल पहुंचाता कौन है, तो कौन पहुंचा रहे हैं, कस्ट-, कस्टम के collectors, any other authorised officer, जिसमें जैसे ड्रग इंस्पेक्टर, ये सारी चीज़ें आपकी देखने को मिल जाएँगी। ये इन तक इस सैंपल को पहुंचाते हैं और ये लैब में बैठकर इन्हें एनालाइज करते हैं। फिर बात करते हैं ड्रग इंस्पेक्टर की। चलिए, ड्रग इंस्पेक्टर क्या है, वही पर्सन जिनका काम है जा जाकर हर जगह में इंस्पेक्शन करने का। इनके पास पावर भी इनकी बहुत है, इनकी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी हैं। चलिए देखते हैं सारी चीज़ें। सबसे पहले तो इनका हम अपॉइंटमेंट की बात करते हैं। तो ड्रग इंस्पेक्टर अगर उन्हें आयुर्वेदिक, सिद्धा, यूनानी ड्रग्स अगर इनके सैंपलिंग के लिए या इन्हें चेक करने के लिए, इन्हें इंस्पेक्ट करने के लिए अगर उन्हें अपॉइंट किया गया है तो उनका अपॉइंटमेंट सेक्शन 33 जी के अंतर्गत होगा, ठीक है। अगर इनके लिए रहेगा तब सेक्शन 33 जी के अंतर्गत इनका अपॉइंटमेंट होगा।
अगर ड्रग एंड कॉस्मेटिक के लिए, अगर इनके इंस्पेक्शन के लिए अगर उन्हें अपॉइंट किया जा रहा है तो उनका अपॉइंटमेंट होगा सेक्शन नंबर 21 के अंतर्गत। ध्यान रखना है, दोनों में अंतर यहाँ पर ध्यान रखना है। आयुर्वेदा सिद्धा यूनानी 33 और यहाँ पे बात करते हैं तो 21। और बात करें power of the drug inspector, ठीक है, उस उन्हें जो पावर दिया जाता है उनका पावर सेक्शन 22 के अंतर्गत कवर होता है। तो ये तीन सेक्शन ध्यान रखना, एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से आता है। पावर ऑफ ड्रग इंस्पेक्टर किस सेक्शन में रहेगा, अगर सिद्धा यूनानी की बात करें तो कौन से सेक्शन में अपॉइंट किया जाएगा, ड्रग डीएनसी में किस सेक्शन में अपॉइंट किया जाएगा, क्वेश्चन आपको यहीं से बनता है। फिर बात करते हैं क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, तो उन्हें 18 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए शेड्यूल सी ड्रग्स के प्रिपरेशन में, उनके मैन्युफैक्चरिंग में। शेड्यूल सी ड्रग्स क्या आते हैं, बायोलॉजिकल प्रिपरेशन आते हैं जो कि पेरेंटरली यूज़ किए जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ यहाँ पर और बोला गया है कि 18 महीने से कम का एक्सपीरियंस नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट उनमें से ऐसे रहें जो शेड्यूल सी वन के, मतलब एक ड्रग कहीं कम से कम एक ड्रग होना चाहिए शेड्यूल सी से, तभी जाकर उस शेड्यूल सी ड्रग के किसी एक भी ड्रग में, शेड्यूल सी में जितने भी ड्रग्स आ रहे हैं उनमें से किसी एक भी ड्रग का मैन्युफैक्चरिंग में उन्हें मिनिमम 18 महीने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी जाकर उन्हें यहाँ पर ड्रग इंस्पेक्टर के लिए अपॉइंट कर सकते हैं। बात करते हैं इनके पावर की। चलिए बहुत ईजी है, क्या क्या इनकी पावर रहेंगी, क्या क्या इनकी ड्यूटीज़ रहती हैं। तो पहला तो इंस्पेक्शन का, उस पर्टिकुलर एरिया जहाँ पर हम मेडिसिन डिस्पेंस कर रहे हैं, जैसे मेडिकल शॉप या जहाँ पर मेडिसिन बना रहे हैं जैसे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, तो वहाँ पर जाकर चेक करना कि प्रॉपर स्टैंडर्ड मेंटेन किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। मेडिकल शॉप में जाकर चेक करना जिन चीज़ों को हमने बताया था उन्हें आप प्रॉपर मेंटेन कर रहे हो नहीं कर रहे हो। एंटीबायोटिक्स, अगर आप एक भी एंटीबायोटिक्स की एक सिंगल टैबलेट भी देते हो तो आपको उसे प्रॉपर अपने एक डायरी में मेंटेन करके रखना पड़ता है, तो आप वो सारी चीज़ें प्रॉपर मेंटेन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं उस रजिस्टर को चेक करना। टेकिंग सैंपल्स, ठीक है, अभी मैंने आपको बताया अगर कहीं पर घोटाला लग रहा है, कहीं पर शक हो रहा है कि नहीं यहाँ तो मिलावट है, तो बिल्कुल वहाँ से वो सैंपल ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सर्च, ठीक है, सर्च कर सकते हैं। होता है ना, आपने कई बार देखा होगा मूवी में रेड पड़ती है, सर्च, ये देखिए आपके घर में सर्च वारंट आई, ये है पुलिस, ये है आपके सामने सर्च वारंट, आपके घर की तलाशी लेनी है। ये सारी चीज़ें यहाँ ये भी कर सकते हैं ड्रग इंस्पेक्टर भी, अगर इन्हें भी शक हो रहा है तो एक सर्च वारंट जारी करवा के पुलिस कमिश्नर से सर्च, सर्च वारंट जारी करवा के ये उस पर्टिकुलर एरिया को सर्च कर सकते हैं, ठीक है। Enter and search, stop and search, ये सर्च की सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। और एग्जामाइन एनी रिकॉर्ड, ठीक है, वही जो अभी मैंने आपको बताया था एग्जामाइन एंड रिकॉर्ड वाला, मतलब जो रजिस्टर वाली चीज़ में जो मैंने आपको यहाँ पर बताई थी, उन रजिस्टर्स को ये चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मेन चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए चलना है इनके पार्ट्स के अंतर्गत, ठीक है। ये तीन बॉडीज़ हैं, इनके पूरे फंक्शंस ध्यान रखेंगे और बिल्कुल ईजी है, नाम से ही आपको सारी चीज़ें बिल्कुल यहाँ पर क्लियरली समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, छोटा सा सिलेबस है, लेकिन चीज़ें आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से करते हुए चलनी है। ओके, मिलते हैं अगले पार्ट में इसके नेक्स्ट, अ, सेशन के साथ, इसके नेक्स्ट चैप्टर नंबर 3 के साथ। Thank you all.